किसान साथियों नमस्कार, मैं राजू राम राठौड़ जोधपुर राजस्थान से। आज मैं हूं बेड़कला गांव, जो राजस्थान के जैतारण तहसील के पाली जिले का एकमात्र रसायन गांव है। मेरे सामने वयोवृद्ध दादाजी बैठे हैं, रिश्ते में मेरे दादाजी हैं रेवत राम जी राठौड़। साथियों, आज इनसे इनके खेत में विगत साल जो जीरे की फसल ली थी इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। आपको हिंदी बोलना नहीं आता, मैं आपको बता देता हूँ। इनसे जब मेरी बात हुई तो इन्होंने मुझे बताया था रासायनिक जीरे और ये गुड़ के पानी के जीरे से। साथियों, गुड़ के पानी का जीरा मैं आपको बता दूं, मेरे जो दादाजी बैठे हैं राउत राम जी, इनको मैं हर बार यहाँ आके बोलता हूँ कि आप वेस्ट डीकम्पोजर नाम याद कीजिए, तो मुझे हंसते हैं और कहते हैं ये मुझे वेस्ट डीकम्पोजर नाम नहीं आता, मैं तो सिर्फ इतना ही बोलता हूँ गुड़ का पानी। साथियों, नाम में क्या रखा है, परिणाम जो आता है बेहतर है। किसान साथियों, आज मुलाकात इनसे हो रही है और मैं बेड़ गांव में हूँ। रेवत राम जी राठौड़, जिनकी उम्र पचहत्तर साल है, पिछले साल से जीरे की फसल में आप वेस्ट डीकम्पोजर व घर पर बड़ी यूनिट लगाकर वेस्ट डीकम्पोजर के साथ माइक्रोन्यूट्रेंट, एंजाइम, अर्क, घोल, जैविक वानस्पतिक पत्तियों को गलाकर कीटनाशक बनाकर जीरे की फसल में उपयोग किया। विगत जीरे की फसल में आपने चार सिंचाई वेस्ट डीकम्पोजर के साथ की, जिसका परिणाम इनको बेहतर रहा। आपने रसायन उपयोग न करने का प्रण भी लिया है। जब तक रसायन की बात करें ना साथियों, इनके खेत में इनके खेत में वेस्ट डीकम्पोजर उपयोग करने से पहले एक एकड़ का जीरे की फसल का खर्चा आता था, जिसमें आप पांच छिड़काव करते थे प्रति एकड़ दस हजार तक का। इस तरह उपयोग रसायन से आपका खर्चा बहुत होता था, पर अब वेस्ट डीकम्पोजर के उपयोग करने के बाद प्रति एकड़ सिंचाई में आप तीन पानी ही देते हैं। साथियों, पहले पाँच चार पानी देते थे, पांच छिड़काव करते थे, पर अब सारे उत्पाद मंगाकर वेस्ट डीकम्पोजर के साथ बनाकर उपयोग करके फसल रोग मुक्त करके प्रति एकड़ खर्चा आ रहा है मात्र एक हज़ार से बारह सौ रुपये। साथियों, आकलन कीजिए, रसायन उपयोग करते थे मेरे दादाजी, रसायन के उपयोग करने के बाद खर्चा आता था एक एकड़ का दस हजार से लेकर आगे तक भी जाता था, मौसम और रोग को देखकर। लेकिन अब की बार पिछले साल आपने जो जीरे के अंदर वेस्ट डीकम्पोजर के साथ घर पर उत्पाद बनाकर एंजाइम, अर्क, तरल तत्व, उनका खर्चा मात्र आया है बारह सौ रुपये। ये लोखा, ये लेखा जोखा मैंने विगत साल से इनके पास से लिखना चालू किया और अब तक इस निर्णय पर पहुंचे हैं कि इनका खर्चा आया है एक एकड़ का मात्र बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये तक। तो साथियों, क्यों रसायन की आवश्यकता पड़ रही है? अब इस तरह रसायन मुक्त आप हो रहे हैं। और आगे मैं आपको जानकारी बता देता हूं, आपने जो विगत साल जो वेस्ट डीकम्पोजर से जीरे का उत्पादन लेकर बाजार में जब इनका जीरा बिका, पूरे बेड़ गांव का पंद्रह हजार से लेकर सोलह हजार के भाव मिले थे प्रति क्विंटल। लेकिन आप एक रसायन मुक्त रेवत राम जी राठौड़ उम्र पचहत्तर साल, आपके जीरे का भाव मिला था सत्रह हजार पाँच सौ रुपये। अब इनके मुंह से सुनते हैं आपको प्रति एक क्विंटल का पिछले वेस्ट डीकम्पोजर के जीरे का भाव क्या मिला। दादाजी, आपको जो जीरे का भाव मिला प्रति क्विंटल क्या भाव मिला?
साढ़े सत्रह मिलिया सर।
साढ़े सत्रह हजार रुपये क्विंटल। साथियों, अब किसको जागने और किसको जगाने की आवश्यकता है ये तो समय ही बताएगा, लेकिन वेस्ट डीकम्पोजर उपयोग करने के बाद मेरे दादाजी रेवतराम जी राठौड़, मेरे दादाजी के सगे छोटे साड़ू हैं, आप समय के साथ बदल गए हैं, परिवर्तन संसार का नियम है। आप हर बार यही बात दोहराते हैं। अब देखना है इस बार जीरे का उत्पादन का कैसा रहेगा। दादाजी, अब की बार आप जीरा कितना लगाओगे?
बीस एक बीघा लगा।
बीस बीघे में आप अब की बार जीरा लगाएंगे। साथियों, मेरा इनके साथ हर समय उत्पाद बनाने में, देख रेख करने में, एंजाइम, अर्क, वेस्ट डीकम्पोजर कब, कितना, कैसे, कब, कैसे बनाकर कितने दिनों के बाद उपयोग करना है, इनकी जानकारी आपको दी जाएगी। साथियों, विगत आपने जो जीरे की खेती की उसका इस वीडियो में मैंने आपको आकलन करके बताया। वेस्ट डीकम्पोजर से जो खर्चा हुआ, इससे पहले आप जो रसायन इस्तेमाल करते थे इसका खर्चा मैंने आपको बताया। तो कैसा लगा आपको वेस्ट डीकम्पोजर के द्वारा किसानों का उत्पादन बढ़ना, खर्चा कम होना, भूमि सुधार होना, भूमि में सूक्ष्म पोषक तत्वों की बढ़ोतरी होना, जो आवश्यक हम जो फसल लगाते हैं उन फसलों को जो आवश्यकता होती है उनको जो पोषक तत्व मिलने चाहिए। तो साथियों, आप का भी मैं इंतज़ार करता हूं। अब इस वीडियो को देखने के बाद आप क्या कहेंगे मेरे बदलते राजस्थान के जैतारण तहसील के इन किसानों को? साथियों, बड़ी खुशी होती है जब मैं यहाँ आता हूँ। यहाँ बहुत से किसान हैं जो बड़ी बड़ी यूनिटें लगाकर घर पर ही उत्पाद बनाते हैं। आप मेरे दादाजी पचहत्तर साल की उम्र में स्वयं अच्छी मेहनत करते हैं, इनको लगन है और जब ये यूनिट पे जाते हैं तो बड़े खुश होकर लहसुन का गोल, प्याज का गोल बनाने में मशगूल रहते हैं। तो मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ, आपके उत्तर का इंतज़ार कर रहा हूँ। अब आप क्या नंबरों से इन्हें पास करेंगे? धन्यवाद साथियों। और कोई पिछली जो भी वेस्ट डिकम्पोजर आता है किन जिन किसान किसानों ने फसलें लिए उनका वीडियो बनाकर आप तक पोस्ट करूंगा ताकि वास्तव में आपको पता चले कि वेस्ट डिकम्पोजर से कितने गांव रसायन मुक्त हो गए। धन्यवाद साथियों।